क्या आप भी घर वेठे सबसे स्मार्ट कौन खेलते हैं और साम का एक घंटा इस गेम में लगाकर लगपती या करोडपती बनने का ख्वाब देखते हैं तो उन लोगों से मेरी पर्सनली रिक्वेस्ट है वो इस वीडियो को आगे ना देखें उनके सपनों को चोट लग सकती है और जो लोग इस खेल के काले सच को जानना चाते हैं वो इस वीडियो पर बने रहें तो चलो सुरू करते हैं तो भाईयो और उनकी बेहनों अगर आपको लगता है कि बिना मेहनत किये बस साम को एक घंटा ये गेम खेलो और करोडपती बन जाओ तो वहिया रहने दो इस आपको कुछ नहीं मिलने वाला क्योंकि ये गेम आपको पैसे देता नहीं बलकि आपसे पैसे लेता है जी हाँ उल्टा आप लोग इनको पैसा देते हैं बात बहुत अजीब लगी ना चलो मैं बताता हूं कैसे अब जरा ध्यान से सुनना आप लोगों को कहा जाता है कि आप को प्ले स्टोर से डाउनलोड करने पर 370 से भी ज्यादा रुपे होट स्टार और स्टार प्लस को मिलते हैं और जब से ये गेम आया है तब से होट स्टार आप को 98,000,000 से भी ज्यादा लोग डाउनलोड कर चुके हैं यानि इतना पैसा जितना आप स्क्रीन पर देख रहे हैं रही बात इस गेम में आपको आपके जीते हुए पैसे दिखाने की तो भाईया पहले ये जानलो कि वो पैसे नहीं पॉइंट दिखाता है मतलब 100 पॉइंट पर 1 डोलर सिर्फ 64 रुपे जो तुम देख देखकर खुस हो जाते हो ना 70,000, 60,000, 8,000 पॉइंट देखक अगली बार उन्हें जरा ठीक से गुना बात कर लेना और वो पॉइंट देकर इनका मकसद आपको पैसे देना नहीं बलकि आपको एट्रेक्ट करके उस गेम पर आपको पूरा एक घंटा टिकाने का है क्योंकि जितनी देर आप उस गेम को खेलेंगे या उस गेम पे टिकें मिलती है और पैसे सिर्फ उनको मिलते हैं जो इस गेम में सबसे ज़्यादा पॉइंट जमा करता है ऐसे पॉइंट जमा करना नहीं कि 7-8 दिन तक खेलते रहेंगे पॉइंट जमा होगे जो एक गेम में एक बार सबसे ज़्यादा पॉइंट जमा करता है उसको पैसे मिलते ह पचास या साथ हजार या पाँच हजार दस हजार की बात नहीं लाखों पॉइंट की बात हो रही है जो जितने पॉइंट जमा करेगा और जिसके पॉइंट गेम के अंत में सबसे जादा होंगे उसको ही कुछ पैसा दिया जाएगा तो भीया फिजूल में इस गेम में पैसा कमाने की मत सोचो और कुछ काम धंदे पे लग जाओ जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक के काले बटन को नीला कर देना और अपने रिष्टेदारों को ये वीडियो सेयर कर सकते हो ताकि वो भी इस गेम में अपना टाइम बरबाद ना करें और आप ऐसी ही मनोरंजन और ग्यान भरी बाते सुनने देखने और समझने के लिए चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो धन्यवाद गुडबाई